आज के जौर में वीडियो देखने का चलन तेजी से बढ़ रहा है वीडियो देखने के पीछे लोगों की दिल्चस्पी जाहिर है वो या तो मनोरंजन के लिए या कोई जानकारी लेने के लिए वीडियो देखते हैं लोग उसी वीडियो को देखना ज्यादा पसंद करते हैं जिसमें या तो उनको देखने में मज़ा आता हो, या उन्हें कोई खास जानकारी मिल रही हो, या फिर उसके किर्दार ने इतना बड़िया काम किया हो कि बस मज़ा ही आ जाए। ठीक उसी तरह कोई भी वीडियो तब ही प्रभावी बनती है, जब उसका कंटेंट और कहानी या उसमें कही गई बातें उस समुदाय के लोगों के काम की हो, और उन्हें आसानी से समझ भी आए। साथ ही लोग उस वीडियो पर ज्यादा भरोसा करते हैं, जिसमें काम करने वाले लोग उनके आसपास के हो। साथ ही एक्टर का चुनाव हमेशा शूटिंग से दो-तीन दिन पहले कर लिया जाना चाहिए। शूटिंग से पहले हमेशा स्क्रिप्ट में लिखे कुछ डायलॉग्स किरतार से बुलवा कर जरूर देखें कि कहीं उनको डायलॉग्स बोलने में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही, उनकी आफास में उतार चड़ाओ कैसा है, साथ ही उनके हाव भाव पर भी नजर रखें। शांत हो जाएए प्लीज, रेडी, रेडी, एक्षिन, इस बार हमने अपने अनाज को अच्छे दामों पर बेचा है, देखें, अगर अच्छे दाम पर बेचा है, तो ये तो खुशी के बात है ना, तो ये खुशी आपके चहरे और आवाज, दोनों पर दिखनी चाहिए, किर्दार को विडियो के विशय के बारे में पहले से जानकारी देनी चाहिए, इससे उसके अंदर विश्वास पढ़ता है, और उसका प्रदर्शन भी पढ़िया होता है, साथ ही आपका किर्दार ऐसा होना चाहिए, जो शूटिंग के दौरान डारेक्टर की कही बातों को म माने, क्योंकि ये हो सकता है कि किर्दार निभाते वक्त उसे पूरी कहानी ठीक से समझ ना आए, जबकि डायरेक्टर को सब पता होता है, इसलिए उसे डायरेक्टर की कही बातों को मान लेना चाहिए, शूटिंग से पहले सभी किर्दारों को विडियो के विशय के बारे मे बता दे और उनसे लिखित सहमती ले कि वो अपनी मर्जी से इस वीडियो का हिस्सा है और उन्हें कोई आपत्ती नहीं है शूटिंग के वक्ट एक्टर्स के साथ दोस्ताना माहौल रखें इससे आपको काम करने में आसानी होगी याद रखें शूटिंग से पहले एक्टर्स अपने डायलोग्स की प्राक्टिस कैमरे के सामने जरूर करें इस बार कीड़े की फसल में आलू नहीं लगेंगे ऐसा करने से वो क्यामरा के सामने अच्छे से बोल पाएंगे साथ ही उन्हें अपनी घलती को सुधारने का मौका मिलेगा और शूटिंग के दिन आपका समय भी बचेगा उमीद है इस वीडियो को देखने के बाद आपके लिए भी अपनी स्क्रिप्ट के अनुसार एक अच्छे किर्दार का चुनाव करना आसान हो जाएगा तो देर किस बात की एक अच्छे किर्दार का चुनाव कीजिए और बनाना शुरू कीजिए अपना वीडियो धन्यवाद